हाँ तो दोस्तों लेटेंट व्यू एनालिटिक्स के क्वार्टर वन के नंबर्स आ चुके हैं तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको लेटेंट व्यू एनालिटिक्स के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम यहाँ पे रेवेन्यू के नंबर्स की अगर हम बात करेंगे तो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में वन परसेंटेज से रेवेन्यू का नंबर यहाँ पे कंपनी का बढ़ा है और ये नंबर आया है 119 करोड़ पे। लेकिन जो नेट प्रॉफिट का नंबर है वो यहाँ पे 11 परसेंटेज से गिरा है और ये नंबर आया है 31 करोड़ पे। अब ये नंबर क्यों गिरा है? तो देखिए डेफिनेटली जो एम्प्लॉय कॉस्ट यहाँ पे पूरे आईटी इंडस्ट्री में हम ग्रो होते हुए देख रहे हैं तो उसी का इंपैक्ट हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। लेकिन देखा जाए तो क्वार्टरली बेसिस पे जो रेवेन्यू का नंबर है, एक स्मॉल कंपनी के हिसाब से मैं यहाँ पे एक एज अगर मैं इस कंपनी का शेयर होल्डर होता तो डेफिनेटली मैं ये देख के यहाँ पे थोड़ा सा ये देखता कि थोड़ी प्रॉब्लम यहाँ पे कंपनी के अंदर हमें नजर आती है। तो ये देखिए ऑल ओवर अगर हम आईटी इंडस्ट्री की अगर हम बात करेंगे तो वहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी में इंपैक्ट देखने को मिला है। लेकिन अगर हम वहाँ पे रेवेन्यू के नंबर की अगर हम बात करेंगे तो अराउंड पाँच या छह परसेंट की क्वार्टरली बेसिस पे हमें ग्रोथ देखने को मिली है। और ये छोटी कंपनी जहाँ पे बेस इफेक्ट इतना कम है, अगर हम अमाउंट वाइज बात करेंगे तो सिर्फ यहाँ पे एक करोड़ से ही कंपनी का रेवेन्यू का नंबर हमें बढ़ता हुआ नजर आया है, क्योंकि मेरे ख्याल से अच्छी बात यहाँ पे नहीं है। अब अगर हम यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस की अगर हम बात करेंगे तो वहाँ पे 36 परसेंटेज से रेवेन्यू के नंबर्स कंपनी के ग्रो हुए हैं और जो प्रॉफिटेबिलिटी वाला नंबर है वो यहाँ पे 40 परसेंटेज से हमें ग्रो होता हुआ नजर आया है। तो ऑल ओवर अगर देखा जाए तो ईयर ऑन ईयर बेसिस के नंबर्स अच्छे हैं, लेकिन क्वार्टरली बेसिस के नंबर्स हमें यहाँ पे डिसअपॉइंटिंग यहाँ पे नजर आते हैं। तो देखिए एज अ होल अगर हम देखेंगे तो मार्केट ने नंबर्स को काफी पॉजिटिव वे में लिया है। अराउंड सेवन परसेंट ये स्टॉक आज ऊपर था। अराउंड अगर अमाउंट वाइज अगर हम बात करेंगे तो पच्चीस रुपये ये स्टॉक ऊपर था। लेकिन अगर हम इसकी ऑल टाइम हाई की अगर हम बात करेंगे, जहां तक मुझे ध्यान है अराउंड साढ़े छः सौ या सात सौ रुपये के लेवल तक यहाँ पे मार्केट इसे लेके गया था। तो वहां से अगर हम कंपेयर करेंगे तो अराउंड फोर्टी परसेंटेज से भी ज़्यादा ये स्टॉक अभी नीचे ट्रेड हो रहा है। तो देखिए डेफिनेटली जब इतना स्टॉक नीचे आ जाता है, इतना बीटन डाउन स्टॉक होता है, तो वहां पर अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी ग्रोथ देखने को मिलती है तो मेरे ख्याल से मार्केट उसे पॉजिटिव वे में ही रिएक्ट करेगा। लेकिन एज अ होल मुझे देखा जाए तो यहाँ पे अभी भी वैल्यूएशन वाइज यहाँ पे वैल्यूएशन काफी ज्यादा एक्सपेंसिव हमें नजर आता है। और उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो क्वार्टरली बेसिस के नंबर यहाँ पे थोड़े से प्रॉब्लम्स हमें यहाँ पे इंडिकेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं ये बोलूंगा कि अगर आप एक एग्रेसिव इन्वेस्टर है तो ये आपने इन्वेस्ट करना चाहिए। बाकी मेरे ख्याल से जो मिड कैप आईटी काउंटर जो वहां पर आपका फोकस होना चाहिए। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि लेटेंट व्यू एनालिटिक्स के जो क्वार्टर वन के नंबर्स हैं वो आपको अच्छे समझ में आ गए होंगे। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.